कि आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने एक इलेक्ट्रिकल मीटर रखा हुआ है। ये एक बाजार में मिलने वाला सब मीटर है, कोई हेडल का या फिर Wapda का मीटर नहीं है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इसमें केवल दो कनेक्शन किए हुए हैं, ये रेड और ब्लैक वायर जो कि आपके मेन लाइन के वायर आते हैं केबल के, तो ऐसे ही कनेक्शन होते हैं उसमें। और देखिए मीटर के इंडिकेटर जल रहा है, लेकिन ये ब्लिंक नहीं कर रहा, ना ही इसकी रीडिंग चल रही क्योंकि इस पर अभी आउटपुट पर लोड नहीं चल रहा है इसकी। जब इसकी आउटपुट पर लोड चलेगा तो ये मीटर भी रीडिंग चलाना। आज इस मीटर की मदद से हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने इलेक्ट्रिकल बिल में कमी ला सकते हैं, यानी जो बिजली का बिल आपका महीने का आता है उसे कैसे कम कर सकते हैं। सर ऐसा होता है कि हमारे घर में बहुत सारे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होते हैं जो कि हम चलाना तो चाहते हैं लेकिन बिजली के बिल की वजह से खुलकर नहीं चला पाते हैं। जैसे कि हमारे घर में एसी, फ्रिज, कूलर और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको केवल इंडक्टिव लोड के बारे में बताएंगे। इंडक्टिव लोड हमारे घर में जो इक्विपमेंट होते हैं इंडक्टिव लोड पर चलते हैं वो आपको बताते हैं, जैसे कि आपका एसी हो गया, फैन हो गया, कूलर हो गया, वाटर कूलर हो गया और रेफ्रिजरेटर और उसके अलावा वॉशिंग मशीन हो गई आपकी। तो इस टाइप के जितने इक्विपमेंट होते हैं तो उसे चलाने पर, और ज़्यादातर घरों में यही चीज़ें होती हैं क्योंकि आजकल रजिस्टिव लोड तो काफ़ी कम हो गया। रजिस्टिव लोड में आपका बल्ब, हैलोजन वगैरह ये चीज़ें आती हैं, वो तो खैर आजकल काफ़ी कम हो रहा है। तो आप ये मान के चलिए आज का वीडियो जो है वो आपका स्पेशली एसी, फ्रिज, कूलर वगैरह के लिए ही है। तो वॉशिंग मशीन वगैरह भी अपनी चला सकते हैं। तो इन चीज़ों का लोड कम करने के लिए कैसे हम क्या करें तो वो ट्रिक आपको बताई जाएगी। देखते ही हमारा मुश्किल काम नहीं है और हमें अपने मीटर में कोई छेड़खानी नहीं करनी है। इस बात का हमें खास ध्यान रखना है कि मीटर में कोई भी वायर आता हो, ना तो हमें मीटर की सील तोड़नी है और ना ही कोई वायर में कटिंग करनी, ना ही इनपुट वाले वायर में, ना ही आउटपुट वाले वायर में, यानी मीटर के आसपास हमें कुछ भी नहीं करना है। ध्यान रखिएगा, अगर आप ऐसा करते हैं तो वो बिजली चोरी होगी और वो गलत तरीका है, आपको कभी भूल के भी ऐसा नहीं करना है। तो अब आपको बताते हैं कि आपको करना क्या होगा। आपको देखिए एक capacitor चाहिए होगा। ये देखिए बाजार में आसानी से मिलने वाला capacitor है। तो एक capacitor हमें यूज करना होगा। ये असल में एक Power Saving Device का काम करती है। बाजार से आप जो भी power saver डिवाइस खरीदते हो उसके अंदर भी capacitor ही यूज किया जाता है, लेकिन ये हर लोड के हिसाब से, कैपेसिटी के हिसाब से अलग अलग कैपेसिटी का capacitor यूज होता है और बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं मिलता है। बाजार में पंद्रह रुपए से लेकर बीस रुपए के बीच में capacitor मिल जाता है और इसे यूज करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसमें देखिए दो वायर निकले रहते हैं, इसमें कोई न्यूट्रल या फेस नहीं होता है, कोई सा वायर आप कैसे भी यूज कर सकते हो। इसे चाहो तो आप किसी टॉप में कनेक्ट कर सकते हो जिसे लगाने में आसानी है, या फिर आप बिना टॉप के भी यूज कर सकते हो। तो इसे लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, जब भी आप हमारे घर में कोई भी लोड चल रहा होगा, जो मैंने आपको बताया था आपका इंडक्टिव लोड, तो उस लोड को चलाते वक्त ये आप सीधे घर में किसी भी सॉकेट में कनेक्ट कर देंगे। तो आपको भी बताते हैं कैसे कनेक्ट करेंगे आप। किसी भी सॉकेट में आप इसे दोनों वायर लगा देंगे।
और स्विच ऑन कर देंगे। ये capacitor अपना वर्क करना शुरू कर देगा। लेकिन इस बात का हमें ध्यान रखना होगा कि घर में हमारे जब कोई लोड चल रहा होगा तभी आप इसे लगाएंगे। अगर बिना लोड के आप इसे चलाएंगे तो ये किसी काम का नहीं होगा। और जब इसका काम हो जाए, यानी कि जब आपका लोड बंद हो जाए, तो आप इसे निकालेंगे। निकालने के बाद इसके दोनों वायर आपस में टच कर देंगे। ये देखिए कितना स्पार्क हुआ, इसके अंदर असल में करंट स्टोर हो जाता है। अगर आप वैसे छुएंगे इसे तो आपको करंट का झटका लगेगा, लेकिन जब आप दोनों वायर आपस में टच कर देंगे तो इसका करंट खत्म हो जाएगा और आपको कोई भी झटका नहीं लगेगा। ठीक है, ये सिंपल सी ट्रिक है, आपको ये यूज़ करनी है। और इस बात का ध्यान रखें, जब लोड चल रहा हो तभी आप इसे लगाएं और स्विच ऑन करना ना भूलें। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने बिजली के बिल में काफ़ी कमी ला सकते हैं और आपको कितने लोड पर कितनी कैपेसिटी का capacitor यूज़ करना है वो आपको।